लाइट के बारे में डिस्कस करने के बाद में अब हम बात करेंगे Characteristics of Light की, ठीक है, कि लाइट की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, लाइट कैसे ट्रैवल करती है, लाइट किन पार्टी किन ऑब्जेक्ट्स में से ट्रैवल कर जाती है, किन में से ट्रैवल नहीं करती है, या फिर क्या-क्या फिनोमिना होते हैं जो लाइट की वजह से होते हैं, ठीक है। तो सबसे कॉमन कैटेगरी कैरेक्टरिस्टिक्स की जब हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे लाइट का, ठीक है। So light is a invisible form of energy. Light की जब हम बात करेंगे तो हम क्या बोलेंगे कि लाइट क्या है, लाइट एक फॉर्म है एनर्जी का, ठीक है। Light is a invisible form of energy. Next हम बात करते हैं तो हम बात करेंगे कि क्या लाइट को ट्रैवल होने के लिए या फिर लाइट को प्रोपगेट होने के लिए किसी मटेरियल मीडियम की ज़रूरत है? तो नहीं, लाइट को ट्रैवल होने के लिए किसी भी मटेरियल मीडियम की ज़रूरत नहीं है। Light does not require material medium for its propagation and light can travel through vacuum. Light vacuum से भी ट्रैवल कर सकती है, ठीक है। मतलब लाइट को किसी भी मटेरियल मीडियम की ज़रूरत नहीं है ट्रैवल होने के लिए, ठीक है। वहीं अगर हम साउंड की बात करें तो साउंड में ज़रूरत होती है, मटेरियल मीडियम की ज़रूरत होती है ट्रैवल होने के लिए, लेकिन लाइट में नहीं होती, ठीक है। लाइट वैक्यूम में भी ट्रैवल करती है, ठीक है। मटेरियल मीडियम की बात कर रहे हैं तो हम बात करेंगे सॉलिड के बारे में, हम बात करेंगे लिक्विड के बारे में और हम बात करेंगे गैस के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा speed of light in free space या फिर वैक्यूम की जब हम बात कर रहे हैं, क्योंकि लाइट वैक्यूम में भी ट्रैवल करती है तो कितनी होती है, three into ten raise to the power eight metre per second and its speed is marginally less in air and speed does not decrease. उसकी स्पीड क्या करती है, डिक्रीज नहीं होती है। Light undergoes reflection from polished surfaces such as mirrors. Light क्या करती है, पॉलिश्ड सरफेस से रिफ्लेक्ट होती है, मतलब कि बाउंस बैक होती है। अगर हम किसी भी पॉलिश्ड सरफेस के ऊपर लाइट को इंसिडेंट करवाएँगे या फिर लाइट इंसिडेंट होगी तो क्या होगी, वो बाउंस बैक होके रिटर्न हो जाएगी। तो इस फिनोमिना को हम रिफ्लेक्शन का नाम दे सकते हैं या फिर रिफ्लेक्शन बोल सकते हैं, ठीक है। When light goes from one medium to another, it changes its path and this phenomena is called refraction. जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रैवल करती है और जो लाइट का पाथ है वो बैंड हो जाता है तो उसे हम बोलते हैं रिफ्रैक्शन। उस फिनोमिना को हमने रिफ्रैक्शन का नाम दिया। अब वो मीडियम कोई भी हो सकता है, वो मीडियम हमारा गैस हो सकता है, फॉर एग्जांपल एयर, वाटर, ठीक है। अगर लाइट रेज जो है वो ग्लास से एयर में जा रही है या फिर एयर से फिर वाटर में जा रही है तो क्या कर रही है, उसका पाथ जो हो रहा है वो बैंड हो रहा है और इस फिनोमिना को हम बोलते हैं refraction, refraction of light rays, ठीक है। बच्चों, अब लाइट के कैरेक्टरिस्टिक्स के बाद में हम कंटिन्यू करेंगे कुछ डेफिनेशंस जो कि लाइट से रिलेटेड है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे रे के बारे में। जब हम रे के बारे में बात करते हैं तो रे ऑफ लाइट कुछ इस तरीके से रहती है, ठीक है। एक लाइन रहती है जिस पर एरो रहता है, इस तरीके से कुछ रहती है, जो कि जो एरो है वो हमें पाथ दिखाता है लाइट का कि लाइट किस पाथ में ट्रैवल कर रही है या फिर किस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है। हमें एरो की मदद से, एरो से हमें ये हेल्प मिलती है, ठीक है। अगर एरो इस डायरेक्शन में होगा तो इसका मतलब लाइट रे जो है वो इस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है। अगर एरो इस डायरेक्शन में होगा तो मतलब लाइट रे जो है वो इस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है, और अगर एरो इस डायरेक्शन में होगा तो जो लाइट रे है वो कुछ इस तरीके से या फिर इस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है, ठीक है। तो अगर हम एक रे के बारे में बात कर रहे हैं तो क्या करती है, सबसे मेन है वो हमें डायरेक्शन बताती है लाइट रे का कि जो लाइट रे है वो किस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है, जो लाइट है वो किस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है। So the path along which light energy travels in a given direction is called ray of light. मतलब कि रे ऑफ लाइट की जब हम बात कर रहे हैं तो हम बोल सकते हैं कि वो कुछ इस तरीके से रहती है और जो कि हमें डायरेक्शन बताती है लाइट का, ठीक है। A ray of light is represented as a straight line. The arrow head on it gives the direction of light. जो एरो है वहाँ पर वो हमें लाइट के डायरेक्शन को बताता है, ठीक है। लेकिन बच्चों ये तो हो गई एक सिंगल रे के बारे में बात, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब हम बात करेंगे बीम ऑफ लाइट के बारे में। जब हम एक सिंगल रे के बारे में बात कर रहे हैं तो हम कुछ इस तरीके से बात कर रहे हैं, लेकिन जब हम बीम ऑफ लाइट की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि हम बंडल ऑफ रेज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, हम बंच ऑफ रेज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, हम मोर देन वन रेज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, जब हम बीम ऑफ रे के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो बच्चों beam of light is nothing but a collection of rays of light is called beam of light. However, if the number of rays is too small, such as collection of rays is called pencil of light. अगर रेज, नंबर ऑफ रेज जो है, बीम जो है उसमें बहुत कम नंबर ऑफ रेज इन्वॉल्व है तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम पेंसिल ऑफ लाइट बोलेंगे।
ठीक है, एक से ज़्यादा रे की जब हम बात कर रहे हैं तो हम बात करेंगे बीम ऑफ लाइट के बारे में। ठीक है, बंच ऑफ रेज के बारे में जब हम बात कर रहे हैं, बंडल ऑफ रेज के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो हम बात करेंगे बीम ऑफ लाइट के बारे में। ठीक है, कुछ इस तरीके से। फॉर एग्जाम्पल हमने टॉर्च ऑन करी और उसमें से एक लाइट आती है, बंच ऑफ रेज बाहर आता है, बीम ऑफ लाइट हम बोल सकते हैं उसको। ठीक है, तो बच्चों लाइट रे और बीम ऑफ लाइट रे, ठीक है, दोनों अलग अलग चीज़ें। लाइट रे मतलब कि एक सिंगल रे और बीम ऑफ लाइट रेज मतलब कि बंडल ऑफ रेज या फिर बंच ऑफ रेज। ठीक है, नेक्स्ट है पैरेलल बीम। अगर हमारी लाइट रेज कुछ इस तरीके से ट्रैवल कर रही है जो कि पैरेलल ट्रैवल कर रही है और सभी में इक्वल डिस्टेंस है, तो वो क्या हो गई, वो पैरेलल बीम बोल सकते हैं हम उसको। So when the rays of light travel parallel to each other, then the collection of such rays are called parallel beam. इस, इस तरीके का जो कलेक्शन है रेज का उसे हम पैरेलल बीम बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम एग्जाम्पल देखें तो सन रेज जो है छोटे से होल में से अंदर आ रही हैं, ठीक है, तो वो भी किसका एग्जाम्पल है, वो पैरेलल बीम का एग्जाम्पल है। कुछ इस तरीके से जो लाइट रेज हैं वो पैरेलली ट्रैवल करती हैं। ठीक है।